हालो फ्राइंस आज हम मने आएंगे चटपट बनने वाला चटपटा पापड कॉन चाट पचले शुरू कते हैं आज यह रसेपी इसके लिए हम मैंने यहां पे एक पेंट को गरम करने के लिए रखा है और हम यहां पे उड़त के डाल का पापड लेंगे आप यहां पे कूल अब यहां पे फ्रेंब मीडियम ही रखेगा ताकि हमारा पापड जलना चाहे और इसे हलके हाँ से प्रेस किजिएगा ताकि नीचे से प्राउन ना हो चाहे और इसे प्रेस करके दोनों साइट से अच्छे तरह से पका लेंगे अगर आपको ओल में सिखना है तो थोड़ा स यह तोड़ा सा गरम ही होगा तो आप इसे हाथ से ना कर पाए तो इसे कपड़े से या फिर कीचन नीफकिन से इसे प्रेस कर जिएगा जब तक यह ठंदा ना हो जाए तब तक इसे प्रेस करके रखियेगा पाँच से दश देगान में अच्छी तरह से ठंदा हो जाएगा अब यह ठंडा हो चुका है तो इसे हम साइड में रखतेंगे और इस तरह से हम दूसरे पापड़ भी बना के तयार कर लेंगे अब यह सीख जाए तब में इसे अच्छे तरह से पॉन इसे बना लीजियेगा और इसे इसे कपड़ से पकड़के रखेगा ताकि आप जलना जाए तो यह हमारा पॉन बनके रेडी हो चुका है अब हम इसका स्टफिंग भर लेंगे इसके लिए हम लेंगे अधा कप जितना बोईल आलू यहां पर मैंने छुटी सा इसका बोईल आलू लिया था उसे टुकड़ों में काट लिया है दो बड़ी चमब चितना टामाटर दो बड़ी चमब चितनी गाजर दो बड़ी चमब चितनी सिम्ला मिर्ष दो बड़ी चमब चितनी खीरा दो बड़ी चमब चितना रो मेंगो यानि की कच्छा आन यह टोटली ओप्सनल है जो आपको पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हो, साथ में दो बड़ी चम्मच चितनी प्याज, दो बड़ी चम्मच चितना धनिया, एक चम्मच चितनी हरी मिश, नमक, अधी चम्मच चितना चाट मसाला, दो बड़ी चम्मच चितना चीवडा, या फिर कोई भी नमकित, साथ में दो बड़ी चम्मच सेव, और दो ब अगर आपको लाल मिर्श पाउडर नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हो लाल मिर्श मेंने यहां पर कस्मी रिया है ताकि इसका कलर अच्छी तरह से रेड जैसा आए इसे अच्छी तरह से मिला लीजेगा अब हम इसमें आदा निमो का रस डाल देंगे अगर घर में कोई केश्ट आ जाए या फिर आपको स्टाटर के रिये इसे सव करना हो तो आप इसे फटाफट बनाके इसे सव कर सकते हो यह एक तव इसी बन जाता है अब यह मिक्स हो चुका है तो हम इसे कौन में इसे भर लेंगे आपको जब ये सव करना हो तभी आप इसे कोन में भरियेगा वरना ये हमारा जो पापड है वो सोफ्ट हो जाएगा उपर से मैंने थोड़ी सी सेव चना दाल और धन्या से गानिश कर लिया है तो रेडिया हमारा ये चट पटा मसाला पापड कोन आपको ये रेसेपी कैसे लेगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा रेसेपी अच्छे लेगी हो तो वीडियो को लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा और आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेज़ेगा बेल आइकन